हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to your very own Patel's kitchen. मैं हूं mubinapatel और आज आप लोगों के साथ शेयर करती हूं tandoori roti की रेसिपी, वो भी मैं गेहूं के आटे के साथ बना रही हूं। तो यहाँ पर मैंने दो कप गेहूं का आटा ले लिया है। आप चाहे तो सिर्फ मैदा ले सकते हो या फिर आधा मैदा और आधा आटा भी ले सकते हो। मैंने मैदा के साथ जो tandoori roti बनाई है उसकी रेसिपी शेयर की है। लिंक आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो आटे के अंदर ऐड करना है शुगर और नमक एक एक teaspoon, one fourth teaspoon baking soda. आप चाहे तो इनो भी ऐड कर सकते हो। यहाँ पर मैंने तीन टेबलस्पून दही ऐड कर दिया है। ये नॉर्मल दही है, कोई भी दही ले सकते हो। और इसके अंदर मैं ऐड करूँगी पानी और इसका अच्छा सा सॉफ्ट डो बना लूँगी। तो पानी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है और ये नॉर्मल पानी है, रूम टेम्परेचर पर है, गर्म पानी नहीं लिया है मैंने। तो इसका एक बार अच्छे से डो गूंद लेने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल ऐड करके इसे तीस मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ देना है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे। तो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ चैनल का लिंक ज़रूर शेयर करना और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पर आटा एक बार अच्छे से गूंद गया है तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल ऐड करके इसको एक राउंड शेप दे दूँगी और इसके ऊपर थोड़ा सा हल्का सा ऑयल लगा लेना है, बहुत थोड़ा सा, और इसको अच्छे से फैला करके कवर करके रख देना है आधे घंटे के लिए। तो आधे घंटे के बाद देखो इसके अंदर एक जाली सी आ जाएगी। तो इसके बाद इसको एक मिनट के लिए अच्छे से गूंद लेना है और इसके बाद इसके पेड़े बना लेना है। तो यहाँ पर आपकी चॉइस है कि आपको कितनी बड़ी रोटी बनानी है, छोटे बड़े आप अपने हिसाब से पेड़े बना सकते हो। तो मैं ऐसा ही करूँगी। और मेरे घर पर सबकी अलग-अलग रिक्वायरमेंट है। आ, किसी को सिर्फ प्लेन चाहिए तो किसी को उसके ऊपर सिर्फ कलौंजी चाहिए तो किसी को गार्लिक के साथ चाहिए। तो आप यहाँ पर आपकी चॉइस के हिसाब से गार्लिक नान या फिर सिर्फ बटर नान बना सकते हो और आप इसके अंदर कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हो, वो मैं आगे आपको बताऊंगी। तो इस तरीके के पेड़े आप अपनी चॉइस के बना सकते हो, छोटे या बड़े। तो आगे बकरा ईद भी आने वाली है तो आप ये रेसिपी सेव ज़रूर कर लेना क्योंकि मटन की ग्रेवी के साथ भी ये बहुत अच्छी लगती है। तो ये सिर्फ प्लेन रोटी है तो इसे सिर्फ सूखा आटा लगा करके इस तरीके से बेल लेना है जैसे कि हम रोटी बेलते हैं। और इसके बाद मैं बनाऊंगी गार्लिक नान। तो इसके लिए मैंने क्या किया है कि थोड़ी सी कोथमीर और थोड़ा सा चॉप किया हुआ लहसुन और थोड़ी सी कलौंजी ऐड कर दी। कलौंजी से इसका टेस्ट तो अच्छा आता ही है लेकिन उसका लुक भी बहुत अच्छा आता है। तो बस इससे भी रोटी ही बना लेनी है आपको। सिंपल हाँ, यहाँ पर आप थोड़ी मोटी रोटी बनाना चाहते हो वो आपकी चॉइस है, या फिर आप जितनी पतली बनाना चाहते हो वो भी आपकी चॉइस है, क्योंकि ये रोटी बहुत ज़्यादा पतली भी अच्छी नहीं लगती है और बहुत ज़्यादा मोटी भी खाने में दिक्कत होती है। तो आपको इसकी थिकनेस इस तरीके से रखनी है कि खाने में अच्छा लगे। तो अब मैंने तवा गरम कर लिया है। तो रोटी की एक साइड पे जहाँ पे हमने कुछ भी ऐड नहीं किया है, कलौंजी वगैरह, जो प्लेन साइड है वहाँ पर आपको ब्रश की हेल्प से पानी लगा लेना है। और इसके बाद क्या करना है कि तवे पर रख देना है। जो पानी लगाई है वो साइड तवे पे जानी चाहिए और बस एक बार वो अच्छे से सिक जाए तो इसको टर्न करके इस तरीके से तवे को फ्लिप करके, मतलब साइड पलटा लेनी है तवे की, और इस तरीके से इसको फैला फैला कर चारों ओर तवे को फैला करके ये रोटी को सेक लेना है। तो देखो इस तरीके से तो बहुत अच्छा इसका कलर भी आया है और उसके ऊपर मार्क्स भी बहुत अच्छे आए हैं तंदूर के। तो बस इसको मैं निकाल लूँगी, ध्यान रहे ये अच्छे से सिक जाए और बस मैंने इसको निकाल लिया है। तो अब इस सेम मैं दूसरी रोटी को भी ऐसे ही सेक लूँगी। तो इस तरीके से ब्रश की हेल्प से पानी लगा लेना है और तवे पर पानी वाली साइड को रख देना है इस तरीके से। और बस ये एक ही मिनट लगेगी, एक मिनट से कम लगेगी, क्योंकि फ्लेम आपको मीडियम रखना है उस टाइम पे। बाद में आप जब तवा टर्न करते हो तब फ्लेम को हाई कर देना है, क्योंकि एकदम से जल न जाए रोटी। तो अब मैं यहाँ पर रोटी को दूसरी तरफ से भी अच्छे से सेक लूँगी इस तरीके से, तवे को चारों ओर घुमा के, क्योंकि रोटी कहीं से भी कच्ची न लगे। और ये देखो आप इसका लुक देखिए कितना प्यारा लुक आया है। और तवे से उतार के तुरंत ही इसके ऊपर बटर लगा देना है और बस गर्मा गर्म इसे सर्व कर लेना है। तो I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। दुआओं में ज़रूर याद रखना। Thank you. अल्लाह हाफिज़।